हाय एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ बिल्कुल नए तरह की मिठाई जिसे आप bina gas jalaye बना सकते हैं और सिर्फ बीस रुपए में ये मिठाई आप तैयार कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा tasty लगती है। जितनी ये देखने में सुंदर है उससे कहीं ज़्यादा ये tasty है। बच्चे भी इसे बना सकते हैं क्योंकि गैस जलाने की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है और कम टाइम में आप ये सुंदर सी मिठाई बना सकते हैं, बहुत ज़्यादा tasty और बहुत ही कम चीज़ों से। तो आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं। आज की वीडियो शुरू करते हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा Geetakinnu Recipes में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ और आज मैं फिर से एक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो लाई हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी।
तो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं दो मारी गोल्ड बिस्किट के पैकेट। ये दस रुपये वाले बिस्किट हैं और इसमें काफ़ी अच्छी क्वांटिटी होती है, तो आप किसी भी ब्रांड के मारी बिस्किट ले सकते हैं। मैंने ये बिस्किट इसलिए लिए हैं क्योंकि इनका अपना कोई ख़ास फ्लेवर नहीं होता है और ये आपको आसानी से किसी भी शॉप पे मिल जाएंगे। ये देखिए, इस दस रुपये में काफ़ी अच्छी क्वांटिटी होती है। तो ये दो पैकेट मैंने ले लिए हैं, अगर आपको ज़्यादा बनानी है ज़्यादा भी ले सकते हैं। इसे मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरह से तोड़ लूँगी क्योंकि इसका हमें पाउडर तैयार करना है। तो अगर आप साबुत डालेंगे तो वो अच्छे से पिसेगा नहीं, इसलिए यहाँ पे छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं मैंने। अब मैंने ये मिक्सी का जार लिया है जिसके अंदर मैं थोड़ा-थोड़ा ये बिस्किट का जो बिस्किट हैं टूटे हुए वो मैं ऐड कर दूँगी और पूरा भरेंगे नहीं, और इसे मैं ग्राइंड कर लूँगी। बिल्कुल बारीक पाउडर आपको तैयार करना है। तो यहाँ पे मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है, आपको दिखाती हूँ। बिल्कुल बारीक पाउडर हमारा तैयार हो गया है, ये देखिए। पर इसमें कुछ कुछ अभी भी टुकड़े हैं तो इसलिए हमें इसे छानना पड़ेगा, हमें कोई भी मोटे टुकड़े नहीं चाहिए। तो इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ी सी मोटी छन्नी मैंने ली है, इससे मैं इसे छान लूँगी ताकि हमें बारीक पाउडर मिल जाए। तो इस तरह से हम ये बिस्किट छान लेंगे। तो आप नीचे देख सकते हैं बिल्कुल बारीक पाउडर हमें मिल रहा है। तो इससे हम अपनी मिठाई तैयार करने वाले हैं, किसी को पता ही नहीं चलेगा आपने बिस्किट से बनाई है। ये देखिए, इस तरह के मोटे-मोटे टुकड़े होते हैं। तो इसे आप दोबारा से ग्राइंड कर सकते हैं, दोबारा मिक्सी में पीस सकते हैं। तो इसे मैं निकाल देती हूँ और जो बाकी के बचे बिस्किट हैं उसमें इसे मिला के इसे भी पीस लूँगी। तो ये मैंने दोबारा से पीस लिया है जो हमारे बचे हुए बिस्किट थे, तो इसे भी मैं छान लेती हूँ और एकदम बारीक पाउडर हम तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमारा पाउडर निकल चुका है, ये देखिए। तो का इतने बीस रुपये में आपके काफ़ी सारी मिठाई बन जाती है, आधे किलो करीब आपकी मिठाई बन जाएगी, तो बहुत ही सस्ती पड़ती है। पर अब ये जो बिस्किट है इसमें अपना कोई फ्लेवर नहीं है और अगर इससे आप मिठाई बनाते हैं तो बिल्कुल बिस्किट का टेस्ट आएगा। हम नहीं चाहते कि बिस्किट का टेस्ट आए, तो इसलिए मैं यहाँ पे ये डाल रही हूँ चार टेबल स्पून मिल्क पाउडर।
अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है, कंडेंस मिल्क डाल सकते हैं। कंडेंस मिल्क कैसे घर में बनाते हैं उसका वीडियो ऑलरेडी मैंने दिया हुआ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। और कुछ भी नहीं है तो आप सिर्फ दूध और चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं हाफ़ कप दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। थोड़ा थोड़ा करके दूध डालेंगे और आप चाहे तो इसमें मलाई भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी काफ़ी अच्छा मावे जैसा टेस्ट आता है। तो ये मैंने दूध ऐड कर दिया। चीनी आपको इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मिल्क पाउडर मीठा होता है, बिस्किट भी मीठे होते हैं, तो आपको इसमें अलग से चीनी ऐड करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। अब मैं इसका एक डो तैयार कर लूँगी। अब मैं इसमें थोड़ा सा घी ऐड कर रही हूँ ताकि ये जो मिक्सचर है हमारे हाथ में चिपके नहीं और एकदम स्मूथ हो जाए, तो इसलिए थोड़ा सा घी ऐड करें, तेल मत ऐड करिएगा, घी कोई सा भी ऐड कर सकते हैं। तो अब हम एक सॉफ्ट सा डो लगा के तैयार कर लेंगे। तो अच्छे से चिकना कर लेंगे इसे। तो यहाँ पे जो डो है वो तैयार हो गया है। अब मैं इसे दो पार्ट्स में डिवाइड करने वाली हूँ, क्योंकि दो कलर की मिठाई हम बना रहे हैं। आप चाहे तो सिंगल भी बना सकते हैं, दो देखने में सुंदर लगती है, इसलिए मैं यहाँ पे दो कलर की बना रही हूँ। तो अब जो एक मिक्सचर है उसमें मैं डाल रही हूँ ये नारियल का बुरादा। आप जो घर का नारियल होता है उसे भी कद्दूकस करके डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैं इसे चॉकलेट फ्लेवर दे रही हूँ, इसके लिए मैं इसमें डाल रही हूँ ये चॉकलेट सिरप। आप इसकी जगह कोको पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। साथ ही मैं इसमें क्रंच के लिए डाल रही हूँ बारीक कटे हुए बादाम और काजू। तो इस तरह से हम इसे मिक्स कर लेंगे और ये हमारा जो बीच का मिक्सचर है वो तैयार हो जाएगा चॉकलेट फ्लेवर का। आप इसमें कोको पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी लाइट कलर है चॉकलेट सिरप डालने से। तो मैं इसमें थोड़ा सा कोको पाउडर या फिर मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ हॉट चॉकलेट मिक्स, जो कि मसाला मॉन्क की तरफ से है। हॉट चॉकलेट मिक्स मेरे बच्चे इसे पीते हैं। आ, मेरे पास फ़िलहाल कोको पाउडर नहीं था तो मैंने ये हॉट चॉकलेट मिक्स डाला है जो कि बहुत ज़्यादा tasty लगता है। आप इसे हॉट चॉकलेट बना के पी सकते हैं। मेरे बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है इसलिए मैं इसे रखती हूँ। तो ये मैंने ऐड कर दिया और थोड़ा सा घी ऐड कर देंगे। तो ये हमारा बीच का मिक्सचर तैयार हो गया। अब यहाँ पे हम ले लेंगे बटर पेपर इस तरह से, या फिर आप कोई प्लास्टिक शीट ले सकते हैं, उसके ऊपर हमें इसे बेलना है। तो इस पर मैं थोड़ा सा घी लगा लूँगी ताकि जो हमारा मिक्सचर है वो इस पर चिपके नहीं। इस तरह से घी लगा लेंगे। अब इसके ऊपर मैं बिस्किट वाला मिक्सचर रख लूँगी, ये वाला इस तरीके से, और इसे थोड़ा सा स्मूथ कर लूँगी ताकि ये चिकना हो जाए, इसमें क्रैक्स ना रहें। तो ये मिक्सचर बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए और बहुत गीला भी नहीं होना चाहिए, मीडियम होना चाहिए, मीडियम सॉफ्ट। तो इसे मैं इस तरह से गोल कर लूँगी, पेड़ा तैयार कर लूँगी, इसका स्मूथ कर लूँगी इसे अच्छे से। अब इसे हम बेलेंगे इस तरह से बेलन से, और हमें इसको थोड़ी सी स्क्वायर शेप देनी है, तो हाथ से ठीक करते रहेंगे और बेलते जाएंगे।
तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे स्क्वायर शेप में बेल लिया है। अब जो हमारा चॉकलेट वाला मिक्सचर था वो मैं इसके ऊपर रख दूँगी और इसे भी हम बेल लेंगे, इसके बराबर ही बेलना है। तो इस तरह से बिल्कुल फैला लीजिए और जितना बड़ा हमने नीचे का बेला उतना ही बड़ा आपको ऊपर का बेलना है। अब हम क्या करेंगे, इस तरह से बटर पेपर को उठाएँगे और इस तरह से रोल करते जाएँगे। इसे अच्छे से टाइट टाइट रोल करना है, लूज़ नहीं छोड़ना, नहीं तो आपकी जो मिठाई वो बीच में से खुल सकती है। तो इस तरह से टाइट टाइट रोल कर दीजिए अच्छे से। ये देखिए किस तरह से मैं बटर पेपर को उठाती जा रही हूँ और रोल करती जा रही हूँ, प्रेस करती जा रही हूँ ताकि अच्छे से चिपक जाए, बिल्कुल भी गैप ना हो इसके बीच में। तो ये आसानी से चिपक जाता है क्योंकि जो बिस्किट होता है काफ़ी स्टिकी होता है। तो इस तरह से मैं इसे अच्छे से रोल कर लूँगी। अब यहाँ पे आप हल्के फुल्के क्रैक्स देख सकते हैं, उन्हें हम ठीक कर देंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स नज़र ना आए। ये देखिए इस तरह से क्रैक्स हम थोड़ा जोड़ देंगे ताकि बिल्कुल भी क्रैक्स नज़र ना आए और ये एकदम स्मूथ हो जाए। तो इस तरह से हाथ से हम स्मूथ कर लेंगे और इसे थोड़ा सा मैं इस तरीके से शेप दे दूँगी। कहीं से ख़राब लगे तो उसे ठीक कर दीजिए और इस तरीके से सेम बटर पेपर में इसे रैप कर दूँगी और रैप करके हम इस तरीके से प्लेट में रख के इसे फ्रीज़र में रख देंगे 10 से 15 मिनट या आधे घंटे के लिए इसे छोड़ दीजिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो यहाँ पे मैंने इसे आधे घंटे के लिए छोड़ दिया था और ये बहुत अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर मैं लगाऊंगी सिल्वर फॉइल। तो अभी ये देखिए काफ़ी अच्छे से सेट हो गया, इसे मैं निकाल लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने सिल्वर फॉइल ले ली, चांदी का वर्क, जो कि आपको किसी भी ग्रॉसरी स्टोर पे, परचून की दुकान पे इजीली मिल जाता है। तो इससे मैं इसे कवर करने वाली हूँ। आप कोई ड्राई फ्रूट या फिर आ, बहुत लोग खसखस लगाते हैं या फिर तिल लगा सकते हैं, पिस्ता लगा सकते हैं, आप अपने हिसाब से इसे डेकोरेट कर सकते हैं। अब मैं इसे आपको कट करके दिखाती हूँ कितनी अच्छी मिठाई बनी है। ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही है, ये खाने में भी बहुत tasty है और बिल्कुल भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप बिस्किट खा रहे हैं। आप इसे ठंडा ठंडा सर्व करिए, बहुत ही tasty लगती है। आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रखिए, एक हफ़्ता बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाली। इस तरीके से आप बना के रख लीजिए। और देखा कितना आसान था, बच्चे भी इसे बना सकते हैं क्योंकि इसमें आपको कोई गैस नहीं जलानी, कुछ नहीं करना और 10 से 15 मिनट में आपकी ये मिठाई तैयार हो जाती है। देखिए, और जब किसी को खिलाएंगे कोई बता ही नहीं सकता कि आपने इसे घर पे बनाया है। ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी मिठाई तैयार हो गई है। इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं।
तो यहाँ पे ये देखिए मैंने इसकी प्लेटिंग कर ली और बहुत ही सुंदर ये मिठाई और बहुत tasty मिठाई है और सिर्फ मारी बिस्किट से हमने इसे तैयार किया है। बहुत ही बढ़िया लगती है, ट्राई कीजिएगा, लिख के बताइएगा कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही बेल होगी उसे प्रेस करना बिल्कुल ना।